Hi friends, welcome to my channel. Friends, आज हम बनाने वाले हैं बेसन का चीला, जो कि बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो उसके लिए हमें चाहिए यहाँ पे दो हरी मिर्च मैंने काट ली है, एक गाजर को कद्दूकस कर लिया और उसका पानी निकाल दिया है अच्छे से निचोड़ के, हाथ से दबा के। एक शिमला मिर्च, एक प्याज और एक टमाटर हमने ये चीज़ें ले ली हैं। और इसके साथ में अभी एक कटोरी भर के हमने लिया है फुल बेसन और उससे आधी कटोरी लिया है हमने यहाँ पे suji. अभी सबसे पहले एक ग्राइंडिंग जार ले लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने मिक्सी का जार ले लिया है, इसमें मैंने suji डाल दी है और अभी बेसन भी डाल देंगे हम। तो suji इसलिए डालनी होती है जिससे हमारा चीला जो हम बना के तैयार करेंगे बेसन से वो एकदम क्रिस्पी और कुरकुरा बने। तो suji हमें थोड़ी लेनी है, दो तीन चम्मच। और यहाँ पे कटोरी भर के मैंने पूरा बेसन लिया है, आप देख सकते हो फुल। तो अभी इसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच नमक और थोड़ा सा कलर के लिए डाल देंगे इसमें हल्दी, तो इससे कलर बहुत अच्छा आएगा। और अभी इसमें डाल देते हैं पानी। तो एक कटोरी भर के मैंने बेसन लिया है, तो एक ही कटोरी में इसमें पानी डाल रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए सारा पूरी कटोरी में इसमें पानी ये डाल दूँगी। और अभी हमें इसका पेस्ट बना लेना है, पीस लेना है इसको थोड़ा सा एक मिनट के लिए, जिससे बिल्कुल स्मूथ बैटर बन जाए। तो ये देखिए कितना बढ़िया सा यहाँ पे हमारा बैटर बन के तैयार है, आप देख सकते हो। तो अभी इसको एक बॉल में निकाल लेते हैं। तो बिल्कुल ऐसा परफेक्ट बैटर बनना चाहिए, ना ज़्यादा पतला हो ना ही ज़्यादा गाढ़ा। तो अभी गैस पे मैंने एक पैन रख दिया, उसमें बिल्कुल थोड़ा सा तेल डाल दिया हमने और प्याज डाल दिया। तो प्याज को थोड़ा सा कुछ सेकंड के लिए फ्राई कर लेंगे और इसके साथ में ही हम यहाँ पे इसमें डालेंगे और बाकी की सब्जियाँ। तो यहीं पे मैं शिमला मिर्च, गाजर, टमाटर सारी सब्जियाँ ऐड कर दूँगी। सब्जियाँ आप अपनी पसंद से कुछ भी ले सकते हो। तो इसको डाल के यहाँ पे हम थोड़ा सा इसको सॉफ्ट कर लेंगे एक मिनट के लिए। और इसमें भी हम मसाले डालेंगे जिससे स्टफिंग हमारी एकदम चटपटी टेस्टी बने। तो इसमें कुछ मसाले डाल लेते हैं हम यहाँ पे। आधा चम्मच नमक, एक चम्मच भर के यहाँ पे चाट मसाला। अगर चाट मसाला नहीं है तो आप उसकी जगह अमचूर पाउडर डाल सकते हो। और आधा चम्मच काला नमक और उसके साथ में यहाँ पे डालेंगे हम आधे चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच लाल मिर्च। तो यहाँ पे हमने हरी मिर्च भी डाली है, इसलिए हम थोड़ी सी लाल मिर्च डाल देंगे। और यहाँ पे ये देखिए स्टफिंग बनके हमारी बढ़िया सी तैयार है, बहुत ही ज़्यादा चटपटी और टेस्टी। तो गैस का फ्लेम मैं यहाँ पे अभी ऑफ़ कर दूँगी। तो स्टफिंग बनके हमारी यहाँ पे एकदम रेडी है। तो चलिए चीला बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे चीले का बैटर हमारा। तो तवा हमने गैस पे रख दिया है और तवा हमारा यहाँ पे तेज़ गर्म होना चाहिए। तो अभी काफ़ी तेज़ है, इस पर मैं ठंडा करने के लिए थोड़ा पानी डालूँगी और अच्छे से इसको साफ़ कर लेंगे हम। और अभी डाल देंगे डोसे का बैटर। आप इसको dosa, बेसन का dosa बोल सकते हो या बेसन का चीला बोल सकते हो, कुछ भी बोल सकते हो। तो यहाँ पे ये देखिए दो चम्मच डाल के मैंने इस तरह से इसको हल्का हल्का फैला दिया है। बहुत इजीली बन जाता है ये बिल्कुल आराम से। तो अभी थोड़ा सा इसको एक मिनट से नीचे सिकने देते हैं। तो ये देखिए ऊपर से थोड़ा सा जब नीचे से सिक जाता है तो ऊपर इसका कलर अलग सा चेंज हो जाता है। तो इसके ऊपर मैं थोड़ा थोड़ा ऑयल लगा दूँगी ऊपर से और साइडों में भी हम थोड़ा थोड़ा सा यहाँ पे तेल डाल देंगे, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा, जिससे ये आराम से इजीली छूट जाए बेस चीला हमारा। तो साइड में भी मैंने थोड़ा थोड़ा एक एक बूंद तेल डाल दिया है और अभी इसके ऊपर रख देंगे स्टफिंग जो हमने बना के रखी है। और अभी इसको धीरे धीरे आराम से नीचे से छुटाएंगे हम। तो ये देखिए बिल्कुल आराम से ही बिल्कुल जब नीचे से सिक जाता है तो कितना बढ़िया सा कलर आया है। तो फ्रेंड्स इसको बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। सुबह सुबह ब्रेकफास्ट में बना सकते हो या शाम की हल्की फुल्की भूख के लिए आप इसको बना सकते हो। बहुत ज़्यादा जल्दी बन के तैयार होता है। मुश्किल से तीन चार मिनट में ये dosa हमारा बन के तैयार हो जाता है। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि कितने बढ़िया से हमारे यहाँ पे बेसन के चीले बन के तैयार हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी है तो लाइक करना और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना।